तो Hello dosto, मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि क्या इस साल कट ऑफ होगा, क्या सेफ स्कोर होगा, ठीक है, ताकि वो दो महीने जो है ढंग से पढ़ सके कि हाँ ये स्कोर हमें लाना है ताकि हम एक अच्छे कॉलेज में जा सके। तो इसलिए मैं एक डिटेल्ड एनालिसिस video लेके आया हूँ और एकदम शॉर्ट में, ताकि आपको समझ सके कि हाँ ये गोल मुझे सेट करना है ताकि मुझे ये कॉलेज या जो भी कॉलेज आपको चाहिए वो मिल सके। और कट ऑफ क्या होगा, expected cut off क्या होगा, सारे ट्रेंड्स देख के मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। उसके पहले आपने लास्ट video देखा नहीं, आप देख लीजिए, फ्री ओपन टेस्ट है, कंप्लीट इलेवेंथ बायो सबके लिए ओपन रहेगा, उसका डिटेल्स लास्ट video में आप video जाके देख सकते हो। तो आते हैं अब हमारे टॉपिक पे, आज का टॉपिक, उसके लिए एकदम डिटेल एनालिसिस है और कुछ पॉइंट्स है जो हम कंसिडर करेंगे। तो देखो फैक्टर्स क्या क्या है, factors affecting the cut off. First factor है नंबर ऑफ सीट्स कितने, सेकंड फैक्टर है पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या है, थर्ड फैक्टर है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कौन से और कि, कितने, ठीक है। फोर्थ फैक्टर है कि कंडक्टिंग बॉडी कौन सी है। तो हम स्टार्ट करते हैं फोर्थ फैक्टर से। कंडक्टिंग बॉडी हमारी है एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो हमारे नीट और जेई के एग्जाम्स कंडक्ट करवाने वाली है, ठीक है। एनटीए का जो हमने ट्रेंड देखा, एनटीए 2019 में जेई के पेपर्स और नीट के पेपर्स कंडक्ट कर, नीट का पेपर कंडक्ट करवाया, पेपर इजी साइड पे था। 2020 में जनवरी का पेपर कंडक्ट करवाया, उसमें भी पेपर इजी साइड पे ही था, ठीक है, कुछ डिफरेंस नहीं था, 2019 जैसा ही था। तो वो क्वेश्चन सॉल्व हो गया कि एनटीए जो है कंडक्टिंग बॉडी हमारी है। पहले सीबीएसई हुआ करती थी, लेकिन सीबीएसई जो थी थोड़ा थोड़ा सा पेपर एनटीए से डिफिकल्ट सेट करती थी। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे, थर्ड जो पॉइंट है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो इस साल अप्रोक्सीमेटली मेरे ख्याल से 16.28 लैक्स के आसपास बच्चों ने फॉर्म भरे, ठीक है। तो अगर उसमें से कुछ बच्चे आते भी नहीं है तो भी आप पकड़ के चलिए 16 लाख बच्चे जो है एग्जाम देने आएंगे, नीट का एग्जाम 16 लाख स्टूडेंट्स एग्जाम देने आएंगे, ठीक है। ये हो गया नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की बात। और टोटल सीट्स तो आपको बताऊंगा थोड़ी देर में क्या क्या आपके लिए खुशखबरी भी है कि सीट्स कितने बड़े हैं, ठीक है। पेपर का लेवल, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। मैंने लास्ट video में आपको प्रूफ के साथ बताया था कि पेपर का लेवल इजी होने वाला है, लास्ट ईयर जैसा पेपर का लेवल बढ़ने नहीं वाला। एनटीए के डायरेक्टर विनीत जोशी सर ने कहा है पेपर जो था लास्ट ईयर जैसा आया था वैसा ही पेपर इस साल भी आएगा, उसमें कुछ चेंजेस ज़्यादा होने वाले नहीं है। उन्होंने कहा जो सेक्शंस एक्स्ट्रा जैसे कि एसर्शन रीजन जो एम्स में आते थे वो नीट में नहीं आने वाले है, ठीक है। अब अगला फैक्टर, ठीक है, फैक्टर्स अफेक्टिंग में फर्स्ट फैक्टर जो हमने देखा था नंबर ऑफ सीट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसमें अच्छी गुड न्यूज ये है सीट्स इंक्रीज हो चुके हैं, नियरली दस हजार एमबीबीएस बीडीएस के सीट इंक्रीज हो चुके हैं इस साल, ठीक है। और आपको पता है एम्स और जिपमर के सीट भी इसमें आ चुके हैं, क्योंकि अभी एम्स और जिपमर का कोई अलग से एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं है, सारे का एडमिशन अब नीट के एग्जाम के थ्रू ही मिलेगा। तो इसकी वजह से बच्चों को डाउट था कि पेपर क्या इसकी वजह से पेपर डिफिकल्ट आएगा, तो आपको बता दूं पेपर नहीं डिफिकल्ट आने वाला है, जैसा लास्ट ईयर था वैसा ही paper mild paper easy side पे आने वाला है। और एनटीए का आपने जो अभ्यास ऐप देखा उसमें थोड़े से क्वेश्चंस डिफिकल्ट साइड पे आउट ऑफ एनसीईआरटी है, तो आप वो पेपर इग्नोर कर दीजिए, छोड़ दीजिए। आपके पास कोई अच्छा कोचिंग का मटेरियल हो या पेपर्स हो तो आप वो सॉल्व कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वही पेपर आप सॉल्व करें, क्योंकि वो कोई रैंडमली पेपर सेट कर रहा है, क्वेश्चंस उठा के दे दे रहा है, कोई प्रपोर्शन नहीं है, कोई पैटर्न नहीं है। किसी पेपर में प्लांट फिजियो के क्वेश्चन एकदम कम है, किसी में बहुत ज़्यादा है, ऐसे पैटर्न है, ठीक है। तो वो आप चाहो तो छोड़ सकते हो अगर आपके पास कोई अच्छी कोचिंग का मटेरियल या पेपर्स हो तो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी कि इतने सीट्स बढ़ चुके तो इससे कट ऑफ नीचे के साइड पे रहने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। अब देखते हैं लास्ट ईयर 2019 का क्लोजिंग रैंक्स क्या थे, ठीक है। ये मैं बात कर रहा हूँ ऑल इंडिया कोटा की। किसकी बात कर रहा हूँ मैं? ऑल इंडिया कोटा। इसका कट ऑफ जो होता है वो ऑल इंडिया लेवल पे एडमिशन के लिए होता है। आपका जो स्टेट का कट ऑफ होता है वो मोस्टली तो है कम होता है थोड़ा सा, मतलब महाराष्ट्र स्टेट की आप बात करोगे तो जो cut off all India rank के थ्रू रहता है उससे ऑलमोस्ट 50-60 मार्क्स कम ही रहता है uh, महाराष्ट्र स्टेट का कट ऑफ, ठीक है। तो ऐसे आप देखो बहुत सारे स्टेट है जिनका cut off all India quota से कम रहता है, तो आपको कम मार्क्स में भी सीट मिल जाएगी अपने ही स्टेट में, ठीक है। तो ये बात होती है, लेकिन हम ऑल इंडिया कोटा की बात करेंगे पहले। स्टेट वाइज अगर आपको चाहिए होगा तो थोड़े दिन बाद में थोड़ा एनालिसिस करके आपको वीडियो दे सकता हूँ। तो आप बात करते हैं, हमें अगर ऑल इंडिया कोटा के थ्रू एडमिशन चाहिए तो कितने मार्क्स लाने पड़ेंगे, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा का हाई मतलब जो मार्क्स होते हैं कट ऑफ वो हाई जाता है, क्योंकि सीट्स ऑल इंडिया कोटा के थ्रू 15% ही है, तो 85% जो सीट्स है वो स्टेट कोटा के अंदर आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा category वाइज। पहली कैटेगरी जनरल कैटेगरी, मार्क्स जो जनरल कैटेगरी कट ऑफ था वो था 591 मार्क्स, रैंक जो थी 10,013 रैंक थी, और जो कॉलेज था Mizoram institute of medical education and research, ठीक है, एमबीबीएस के थी, ठीक है। ये ओबीसी 597 मार्क्स था, ओबीसी का ज्यादा था जनरल से, ठीक है, ऑल इंडिया कोटा के थ्रू, ऑल इंडिया कोटा याद रखना है 15% वाला। उसमें जो रैंक थी 9536 रैंक, 9536 रैंक पे लास्ट सीट मिल गई है, ठीक है। Regional institute of medical science में एससी शेड्यूल्ड कास्ट, इसका जो मार्क्स थे वो थे 485 मार्क्स, ठीक है, और रैंक जो थी five, fifty eight thousand five hundred one rank, ठीक है। ST category all India quota के थ्रू एसटी कैटेगरी को five fifteen, four fifty nine, sorry, चार सौ उनसठ मार्क, फोर फाइव नाइन मार्क्स पे सीट मिल गया था ऑल इंडिया कोटा के थ्रू। अब देखते हैं कि इस साल का क्या एक्सपेक्टेड है, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जो लास्ट ईयर कट ऑफ थे उसके प्लस फाइव माइनस फाइव, ठीक है, इसके आसपास ही कट ऑफ होने वाले हैं, क्योंकि सीट्स बढ़ चुके हैं, ठीक है। ऐसा, ऐसा नहीं है कि सीट्स कम हो चुके हैं, ठीक है, सीट्स बढ़ चुके हैं लास्ट ईयर कंपैरिजन में। स्टूडेंट्स में इतना ग्रोथ नहीं है, उतने ही स्टूडेंट्स जितने लास्ट ईयर थे, ठीक है। तो कट ऑफ जो थी वो मोर और लेस जो है इसी के आसपास होने वाली है, ठीक है। तो आप बोलोगे कि बहुत बच्चे एक्स्ट्रा पढ़ेंगे, इतना टाइम मिला है, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। जिनका पढ़ के हो चुका है वो सिर्फ रिवीजन करेंगे, तो उसके आसपास ही कट ऑफ रहेगा। कट ऑफ इतना इंक्रीज नहीं होगा, इतना डिक्रीज भी नहीं होगा। Plus five plus ten marks तक आप सोच सकते हो, माइनस फाइव माइनस टेन तक, ठीक है। तो मैं आपको जनरल आइडिया दे दूं कि आपको टारगेट क्या करना है। टारगेट अगर आप जनरल कैटेगरी में हो तो आपका टारगेट होना चाहिए 580 मार्क्स, ठीक है। 580 मार्क्स पे आप सेफ हो, आपको आपके स्टेट में अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। तो ऑल इंडिया कोटा के लिए भी ये अच्छा स्कोर हो जाएगा 580 मार्क्स के करीब। ऑल इंडिया कोटा के थ्रू भी आपको सीट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। और स्टेट के थ्रू तो आपको मिल ही जाएगा अगर आप महाराष्ट्र या कोई और स्टेट के भी हो तो, ठीक है। अब आते हैं सेकेंड ओबीसी। ओबीसी का 575 टू 590 मार्क्स आप पकड़ के लीजिए रेंज, ठीक है। ये 15 मार्क्स का रेंज में आपका ऑल इंडिया कोटा का होगा और जो स्टेट का होगा वो थोड़ा सा कम होगा, ठीक है। एससी का मैं ये सारे ऑल इंडिया के कोटा के मैं बार बार बता रहा हूँ क्योंकि ऑल इंडिया कोटा का भी ज़्यादा होता है नॉर्मल कट ऑफ से, मतलब जो स्टेट का कट ऑफ होता है, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा में 15% सीट्स आते हैं, स्टेट कट ऑफ में मतलब स्टेट में 85% सीट आते हैं, ठीक है। जो एससी का होगा आप टारगेट पकड़ के चलिए, एससी अगर आपकी कैटेगरी है तो आप 480 मान के चलिए, और अगर एसटी है तो 450 नंबर आप मान के चलिए, ठीक है। ये था ऑल इंडिया कोटा का। स्टेट कोटा जो है ये वेरी होता है हर साल, कुछ स्टेट्स में एकदम कम हो जाता है ये कट ऑफ, तो उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ना पड़ेगा आपका जो स्टेट है। लेकिन ये टारगेट आप पकड़ के चलोगे तो आपको आराम से ऑल इंडिया कोटा के थ्रू सीट मिल जाएगा, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और टेस्ट देना मत भूलिए जो है कल, ठीक है। और तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Bye bye, all the best.